हेलो डियर स्टूडेंट, मैं Pradeep Tiwari city group of college से। आ, मैं आपको आज सोशियोलॉजी पढ़ाऊंगा बेटा। और सोशियोलॉजी में आपका जो टॉपिक चल रहा है वो आज चौथा है, फोर है, लेक्चर फोर है और यूनिट वन का लेक्चर फोर है, ठीक है। तो <clears throat> unit one में social action and social relationship को हम पढ़ रहे थे। तो सोशल एक्शन के बारे में हमने एक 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 पढ़ा, मैक्स वेबर को पढ़ा कि सोशल एक्शन क्या है, सामाजिक क्रिया क्या है, टालकॉट पार्सन्स को पढ़ा, टालकॉट पार्सन्स ने सामाजिक क्रिया के बारे में यानी सोशल एक्शन के बारे में क्या बताया है। अब हम स्टार्ट करेंगे sociol relationship, सामाजिक संबंध क्या है, जो पहला सामाजिक संबंध क्या है। तो चौथे लेक्चर में जो है वो सामाजिक संबंधों के बारे में हम बात करेंगे कि sociol relationship क्या है, ठीक है बेटा। तो सामाजिक संबंध क्या होते हैं इसके बारे में हम बात करेंगे, ठीक। तो स्टार्ट करते हैं सामाजिक संबंध क्या होते हैं और सामाजिक संबंधों के बारे में मैक्स वेबर ने क्या कहा है और लोगों ने क्या कहा है, आ, बात करते हैं उसके बारे में। तो relation required that both parties have knowledge of each other. संबंधों के लिए आवश्यक है कि दोनों पक्षों को एक दूसरे का ज्ञान हो। कहने का मतलब कि दोनों पक्षों को एक दूसरे का ज्ञान हो, मतलब बिना ज्ञान के, बिना नॉलेज के हम संबंध क्या कर सकते हैं, नहीं बना सकते, है ना। बिना नॉलेज के क्या है, हम संबंध नहीं बना सकते। मतलब कि दोनों पक्षों का ज्ञान होना चाहिए, बिना ज्ञान के हम संबंध नहीं बना सकते। मतलब कि हमने कुछ कहा और आपने कुछ सुना, है ना। तो जो हम कह रहे हैं क्या आपके नॉलेज में है, आपके नॉलेज में, आपके ज्ञान में है कि इन्होंने क्या कहा, उसको हम भली प्रकार समझ पाए कि नहीं। जब हम समझ पाएंगे और उसको प्रतिक्रिया करेंगे तभी वो क्या होगा, वो सामाजिक संबंध होगा। Social relations means that social relation are related to mental awareness. Such a relationship between individual and institution, relationship between individual and group. ठीक है बेटा, इसके बारे में बात करते हुए social relation means that social relation are, मतलब सामाजिक संबंध का अर्थ है सामाजिक संबंध मानसिक जागरूकता से संबंधित है, जैसे व्यक्तियों और संस्थाओं के बीच, है ना। Relation between individual and institution, जैसे व्यक्तियों और संस्थाओं के बीच संबंध, व्यक्तियों और समूहों के बीच पाए जाने, relationship between individual and group आदि।
ये इसके अंतर्गत आते हैं। सामाजिक संबंध का अर्थ का मतलब यह है कि सामाजिक संबंध का अर्थ अगर हम पूरी रूप से हम देख लें तो कहें कि सामाजिक संबंध का अर्थ है सामाजिक संबंध मानसिक जागरूकता से संबंधित हैं, जैसे व्यक्तियों और संस्थाओं के बीच संबंध, व्यक्तियों और समूहों के बीच पाए जाने वाले संबंध आदि। ठीक है बेटा, अब आगे हम बात करेंगे और, और इससे हमारा जो है क्लियर होगा। ठीक है, Davis has describe 15 type of social relationship. Kingsley Davis साहब जो थे 15 प्रकार के sociol relationship की बात करते हैं, हैं? जैसे, अ, जो 15 प्रकार हैं, जैसे भाई बहन संबंध, भाई भाई संबंध, अ, क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, अ, माता पिता संबंध, अ, क्या कहते हैं, पुत्र माता संबंध, है ना, चाचा अंकल संबंध, ये पन-, 15 प्रकार के, यानी अंकल आंटी संबंध, ब्रदर सिस्टर संबंध, सिस्टर सिस्टर संबंध, ब्रदर ब्रदर संबंध, अ, सन, अ, फादर संबंध, मदर सन संबंध, रिलेशन की बात ये करते हैं। 15 प्रकार के, अ, रिलेशनशिप की बात करते हैं कौन? किंग्सले डेविस साहब। ठीक है, according to Max Weber the concept of social relationship, है ना, अ, स-, मैक्स वेबर के अनुसार सामाजिक संबंध, अ, अ, क्या है उसके बारे में हम बात करेंगे कि मैक्स वेबर ने साम-, सामाजिक संबंधों की जो अवधारणा दी है उसमें उन्होंने क्या कहा है सामाजिक संबंधों के बारे में। ठीक है बेटा, according to Max Weber the term social, the social, social relations is used to explain the behavior of many actors which are meaningful and influenced by each other sections, है ना। सामाजिक संबंध जो है क्या है? सामाजिक संबंध, संबंध शब्द का प्रयोग अनेक कर्ताओं के ऐसे व्यवहारों को स्पष्ट करने के लिए किया जाता है जो अर्थपूर्ण हो तथा एक दूसरे की क्रियाओं से क्या होते हैं, प्रभावित हों। Many actor which meaningful and influence by each other, है ना, एक दूसरे की क्रियाओं से क्या हो, प्रभावित हो, इन्फ्लुएंस हो। ठीक है, ये बात करते हैं मैक्स वेबर साहब कि, अ, जो सामाजिक संबंध का मतलब ये होता है अर्थपूर्ण क्रियाओं से। जैसे सोशल एक्शन की बात हमने कहा, अर्थपूर्ण क्रियाओं क्या का मतलब है कि जो हम बात करें उस, उस बिहेवियर को मनुष्य समझे और ऐसे व्यवहार को समझ के स्वयं वो प्रतिक्रिया करे, है ना। इसी को कहते हैं हम क्या, इसी को कहते हैं सामाजिक संबंध। There can be many type of content of social relationship like cooperation, conflict, economic exchange. उन्होंने कहा कि जो सामाजिक संबंध के अंतर्वस्तु के अनेक प्रकार हो सकते हैं, है ना। There can be many type of content of social relationship. जो अंतर्वस्तु है उसकी वो अनेक प्रकार की हो सकती है। क्या हो सकती है अनेक प्रकार की अंतर्वस्तु? जैसे सहयोग, कॉपरेशन, कॉन्फ्लिक्ट, संघर्ष, आर्थिक विनिमय, इकोनॉमिक्स एक्सचेंज आदि। जो एग्जाम्पल उन्होंने दिया many type content of social relationship, है ना, जो अंतर्वस्तु है सामाजिक संबंधों की, उसका एग्जाम्पल देते हुए मैक्स वेबर ने कहा कि यह है जैसे लाइक कॉपरेशन है, सहयोग है, कॉन्फ्लिक्ट है, संघर्ष है, इकोनॉमिक एक्सचेंज। मतलब सहयोग का मतलब सहयोग कैसे होगा? जब एक दूसरे, एक दूसरे को, अ, कुछ देगा कुछ लेगा आदमी, अंतक्रिया करेगा तभी तो होगा सहयोग। भाई अगर किसी को किसी चीज की, मान लीजिए आपको पैसे की जरूरत पड़ी, मान लीजिए इस समय कोविड चल रहा है, आपको सिलेंडर की जरूरत पड़ी और मेरे पास सिलेंडर है, गैस सिलेंडर है, और मैंने आपको वो सिलेंडर ला के दे दिया, तो हमने सहयोग किया आपका, पैसे बिना लिए। तो कैसे? आपके व्यवहार को, आपके बिहेवियर को मैंने समझा, उस पर प्रतिक्रिया करते हुए मैंने आपका सहयोग किया। दूसरा एग्जाम्पल दे दें, मान लीजिए आप गैस लेने जाते हैं, ऑक्सीजन सिलेंडर लेने जाते हैं शॉपकीपर के पास, और वहाँ दूसरा कोई आ जाता है और कुछ ऐसी बात होती है जो आप लड़ने लगते हैं, वहाँ संघर्ष हो जाता है। एक दूसरे से इंटरेक्ट करेंगे तो सही संघर्ष हो जाएगा। इकोनॉमिक एक्सचेंज, आर्थिक जो सहायता होती है वो भी, जो आर्थिक विनिमय होता है वो भी क्या समझ बूझ के होता है कि कितना परसेंट आपने आयात किया, कितना आपने निर्यात, निर्यात किया। एक्सपोर्ट इंपोर्ट जब करते हैं तो आप प्रति कैपिटा इनकम से या जो भी आपका प्रॉफिट और लॉस होता है उसके अकॉर्डिंग समझ बूझ कर करते हैं। तो क्या होता है, समझ बूझ कर किया गया वो व्यवहार होता है। तो ये एक सा बहुत अच्छा एग्जाम्पल है सामाजिक संबंधों का, है ना। ठीक है बेटा, अब आगे बात करते हैं। Weber is of the view that social relation can be both permanent and temporary, both of which change with time. सामाजिक संबंध के बारे में बात करते हुए वेबर कहते हैं कि सामाजिक संबंध अस्थाई और अस्थाई दोनों हो सकते हैं, दोनों समय के अनुसार परिवर्तित होते रहते हैं। मतलब जो सोशल रिलेशन है, जो सामाजिक संबंध है, वो स्टेबल और नॉन स्टेबल दोनों होता है, अस्थाई होता है और, और क्या कहते हैं, नॉन स्टेबल होता है, टेम्परेरी होता है, permanent and temporary, both are change with time. समय के अनुसार कभी जो अस्थाई हो वो अस्थाई हो जाता है और अस्थाई अस्थाई में, यानी परमानेंट टेम्परेरी में चेंज हो जाता है और टेम्परेरी परमानेंट में चेंज हो जाता है। सामाजिक संबंध कैसे?
मान लीजिए, मान लीजिए मेरे संबंध, अ, किसी टीचर से, कॉलेज में किसी स्टूडेंट से बहुत अच्छे हैं, है ना, बहुत अच्छे हैं, किसी बात को लेके या टीचर से किसी बात को लेके मेरे संबंध थोड़े दिन बाद खराब हो जाएँ और किसी और दूसरे से बन जाएँ वही वाले संबंध, क्या हुआ? चेंज हुआ कि नहीं हुआ? रिलेशनशिप चेंज हुई कि नहीं? पहले उसके साथ परमानेंट थी, अब उससे चेंज होके दूसरे में बदल गई, और जो दू-, दूसरे के साथ थी, जो पहले वाले के साथ थी, उसमें वो इनस्टेबिलिटी आ गई, टेम्परेरी संबंध हो गए। जैसे मैं स्टूडेंट बहुत अच्छा एग्जांपल देता हूं बेटा, आप लोग फ्रेंड रहते हो, बहुत सारे फ्रेंड आप एक साथ, अ, रहते हो, किसी के साथ कभी बहुत ज़्यादा पटती है आपकी, बहुत अच्छी फ्रेंडशिप होती है, स्टेबल रहती है, परमानेंट रहती है, लेकिन कुछ ऐसे बात हो जाती है जिससे उनकी क्या हो जाता है, उनमें परिवर्तन आ जाता है और दूसरे से वो स्थान कोई और ले लेता है, तो आपकी दोस्ती किसी और से और अच्छी हो जाती है और उससे कम होती है। तो कहने का मतलब इनके यही है कि जो रिलेशन होता है वो क्या होता है, वो परमानेंट और टेम्परेरी होता है और समय के साथ ये बदलता रहता है। आशा करता हूं, I hope that you are well understand. ठीक है बेटा, बहुत अच्छी तरह से आप समझ गए होंगे। ठीक है, आगे क्या है, आगे कहते हैं social relation means reciprocal exchange the which two parties form meaningful action when possible और इन एक्चुअल प्रैक्टिस के बारे में बात करते हुए कहते हैं सामाजिक संबंध का अर्थ है पारस्परिक आदान प्रदान, यानी हम कुछ देते हैं, हम कुछ लेते हैं, बिना इस, इसके लिए दिए तो हम सहयोग नहीं कर पाएंगे, संबंध नहीं हो पाएगा, है ना। कहते हैं क्या, हम कुछ देते हैं और कुछ लेते हैं। Social relation mean reciprocal exchange in which two parties from meaningful action when possible and actual and actual parties, है ना। दोनों पक्ष एक दूसरे से संभावित अथवा वास्तविक व्यवहार रखते हुए अर्थपूर्ण क्रिया करते हैं। एक मीनिंगफुल क्या हुआ करते हैं, इंटरेक्शन करते हैं, अर्थपूर्ण क्रिया करते हैं, जैसा कि मैंने आपको पहले बता दिया हुआ। बिना अर्थपूर्ण इंटरेक्शन से, मीनिंग, मीनिंगफुल इंटरेक्शन से कोई भी सोशल रिलेशनशिप नहीं बन सकता। मीनिंगफुल रिलेशनशिप का मतलब ये होता है, अर्थपूर्ण अंतरक्रिया का मतलब ये होता है कि जब हम कोई इंटरेक्शन करते हैं एक दूसरे के लिए, तो जो अपना व्यक्तिगत जो आपका व्यवहार है, दूसरा उस व्यवहार को समझ के अंडरस्टैंड करते वैसा ही रिएक्शन करे, ठीक है, तो उसी को कहते हैं मीनिंगफुल एक्शन। ठीक है बेटा, आगे हम बात करते हैं, अ, सोशल रिलेशन को आगे बढ़ाते हुए मैक्स वेबर साहब ने और क्या बात की उसके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है, उसके बारे में हम बात करेंगे। उन्होंने कहा टाइप ऑफ सोशल रिलेशनशिप, सामाजिक संबंधों के प्रकार, सामाजिक संबंधों के प्रकार की बात उन्होंने की कि सामाजिक संबंध कितने प्रकार के होते हैं, क्या है, आ, उसके बारे में बात करते हुए मैक्स वेबर ने कहा कि सामाजिक संबंध दो प्रकार के होते हैं। Weber has given two type of social relationship, one from communal relationship और दूसरा एसोसिएट रिलेशनशिप, मतलब सामुदायिक संबंध और सहचर्य संबंध की बात करते हैं, है ना। सामुदायिक रिलेशनशिप और एसोसिएटिव मतलब मतलब होता है साहचर्य संबंधों की बात करते हैं, ठीक है। अब कम्युनल रिलेशनशिप क्या होता है? एक तो संबंध होता है कम्युनल रिलेशनशिप, एक होता है सहचर रिलेशनशिप। तो कम्युनल रिलेशनशिप के बारे में बात करते हुए कहते हैं communal relationship is that establishment this type of relationship occurs when the parties participant in social action influence themselves one of the effectual traditional emotional basis. They start to understand very close to each other, like the relation of nation unity, the relation of village इत्यादि एटसेट्रा। कहने का मतलब इनके ये है, इस प्रकार के संबंध की स्थापना तब होती है, है ना, when relation communal relation is stable of this type of relation across when the parties, माने तब होती है जब सामाजिक क्रियाओं में भाग लेने वाले पक्ष, है ना, जो क्या होते हैं, जो पक्ष होते हैं वो कैसे होते हैं, एफेक्चुअल, ट्रेडिशनल, यानी क्या होते हैं, पारंपरिक होते हैं, इमोशनल होते हैं, संवेगात्मक होते हैं, है ना। इसके आधार पर अपने को एक दूसरे से बहुत निकट समझने लगे, है ना, कि परंपरागत रूप से हों और इमोशनल हों, है ना, और प्रभावात्मक हों, इफेक्चुअल हों, है ना। इस आधार पे अगर जो कोई रिलेशन बनता है तो क्या होता है, वो होता है कम्युनल रिलेशनशिप, ठीक है। वो होता है क्या, कम्युनल रिलेशनशिप। जैसे राष्ट्रीय एकता का संबंध, गांव का संबंध, ट्रेडिशनल में देखिए गांव का संबंध, विलेज रिलेशन कैसा होता है, है ना, विलेज रिलेशन कैसा होता है, ये होता है ट्रेडिशनल, इफेक्चुअल होता है, संवेग के द्वारा होता है। अगर गांव का संबंध देखिए तो प्राइमरी रिलेशन उसमें पाया जाता है, संवेगों पे आधारित होता है, है ना। विलेज का जो संबंध, जैसे शहर का जो सिटी का रिलेशन है वो संवेगों के पे आधारित नहीं होगा, है ना, इमोशनल नहीं होगा, लेकिन गांव का जो रिलेशन होते हैं वो इमोशन पे आधारित होते हैं। एक दूसरे के लोग मदद करना चाहते हैं दिल से, क्योंकि हर कोई किसी का भाई या चाचा, अंकल, ब्रदर या सिस्टर, कोई न कोई अपना संबंध उससे ले होता है। और पीढ़ी दर पीढ़ी चूंकि गांव में जनरेशन टू जनरेशन लोग विलेज में बिलोंग करते हैं, इसलिए एक इमोशनल और ट्रेडिशनल रिलेशन उसमें पाया जाता है, प्रभावात्मक इफेक्चुअल रिलेशन उसमें पाया जाता है। ये चीज आपको शहर में नहीं मिलेगी बेटा। शहर में जो सोशल रिलेशनशिप है वो ऐसा नहीं मिलेगा, है ना। इसीलिए इसको क्या कहते हैं, कम्युनल रिलेशन, सामुदायिक संबंध। सामुदायिक नहीं होता शहर में, रुको और जाओ, स्टे एंड गो का रिलेशन पा, पाया जाता है, है ना, स्टे एंड गो का रिलेशन पाया जाता है, कम्युनल रिलेशनशिप नहीं पाया जाता है। तो सामुदायिक रिलेशनशिप पाया जाता है, गांव में पाया जाता है, जो ट्रेडिशनल रूप से इफेक्चुअल हैं, जो जैसे राष्ट्रीय एकता, नेशनल क्या है, यूनिटी, राष्ट्रीय एकता का जो संबंध है वो क्या है, कम्युनल। क्यों? क्योंकि हम सब भारतवासी एक ही देश के, एक ही देश के सिटीजन हैं, नागरिक हैं, इसलिए हमारे अंदर क्या होती है, हमारे अंदर होता है कि हम सब भारत के वासी हैं। अगर कोई भारत पे व्यंग कसता है तो उसको हम जवाब देते हैं। एक, एक हमारी भी फीलिंग, एक भावना जुड़ी होती है, है ना। तो अगर हम इसका एग्जाम्पल देंगे तो राष्ट्रीय एकता, है ना, नेशनल यूनिटी की बात करेंगे, गांव का संबंध, विलेज रिलेशन की बात करेंगे, है ना, ठीक है। तो ये है इसके। अब दूसरा क्या है, मेरे ख्याल से आप कम्युनल संबंध समझ गए होंगे। अब दूसरा है associative relationship. Associated, associative relationship क्या होती है उसके बारे में हम बात करेंगे। साहचर्य संबंध क्या होता है, है ना। When social action is done on the basis of pre-definitive agreement with special objective, such a economics action in open market which is a based on personal profit and personal interest, है ना, पर्सनल प्रॉफिट और पर्सनल इंटरेस्ट पे आधारित होता है। इसको हम अगर हिंदी में जानें तो जब सामाजिक क्रिया विशेष उद्देश्य की दृष्टि से रखते हुए निश्चित समझौतों के आधार पर की जाती है तो उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं एसोसिएट रिलेशनशिप, निश्चित आधार पर की जाती है, है ना। जैसे मतलब एक निश्चित समझौता होगा, होता है उसके आधार पर की जाती है, जैसे खुले बाजार में की जाने वाली आर्थिक क्रिया, यानी ओपन मार्केट है उसमें आर्थिक क्रिया है, एक समझौता है। एक समझौता क्या है, खुले बाजार में ओपन मार्केट बहुत अच्छा एग्जाम्पल है एसोसिएट साहचर्य रिलेशनशिप का, कि भाई जैसे मैंने आ, किसी से संबंध, मतलब इंडिया और मान लीजिए चाइना के संबंध, ये कभी कम्युनिटी संबंध नहीं है। कैसे संबंध है? ये साहचर्य संबंध है। क्यों? आर्थिक जगत में अब कुछ माल हम उसके देते हैं, कुछ माल उसे लेते हैं, कुछ इंपोर्ट करते हैं, इंपोर्ट को एक्सपोर्ट करते हैं। इसको हम कम्युनल संबंध नहीं कह सकते, इसको हम कह सकते हैं इकोनॉमिक संबंध, या अमेरिका के साथ जो हमारे रिलेशनशिप है, या अपने ही कंट्री में जो भी व्यापार होता है, जैसे आप किसी से माल खरीदते हो, माल बेचते हो, है ना, संबंध कैसे होते हैं? ग्राहक और उसके कोई इमोशनल रिलेशन नहीं होता। आप पैसे देते हो तो आपको वो क्या दे देता है, आपको वो आ, जो भी चीज आपको चाहिए होती है वो दे देता है, वो मटेरियल आपको दे देता है। आप पैसे नहीं देंगे तो आपको नहीं देगा। लेकिन कम्युनिटी संबंध, जैसे गांव वाला संबंध है, उसमें अगर आपके पास नहीं है तो पैसे की जरूरत नहीं पड़ती, गांव के लोग मदद कर देते हैं, इनके पास खाने को नहीं है। क्यों? क्योंकि इमोशनल संबंध जुड़े होते हैं। लेकिन शहर में ऐसा नहीं होगा बेटा, ठीक है। आगे हम बात करते हैं, इसीलिए हम कहते हैं शहर संबंध है, ठीक है। और क्या है? आर्थिक क्रिया, व्यक्तिगत लाभ और व्यक्तिगत हित पर आधारित संबंध, है ना। और साहचर्य संबंध का क्या है कि इंडिविजुअल लॉस और प्रॉफिट पे बेस्ड होता है। कैसे बेस्ड होता है? इंडिविजुअल लॉस और, और, अ, पे कैसे बेस्ड होता है, प्रॉफिट पे कैसे बेस्ड होता है कि अगर संबंध हमारा, हम कोई मार्केट में कोई चीज बेच रहे हैं, अगर उस पे क्या कहते हैं वो हमारा प्रॉफिट हो रहा है, कोई ग्राहक उसको ले जा रहा है और हमें प्रॉफिट है, तो संबंध क्या हो गए, अच्छे बने होंगे। जैसे हमारा लॉस हुआ, संबंध क्या हो जाएंगे, खराब हो जाएंगे। लेकिन गांव में ऐसा नहीं है। जो कम्युनिस्ट रिलेशनशिप है, सुख दुख में समान सहभागिता देते हैं, ठीक है बेटा। तो दो रिलेशनशिप की बात करते हैं, अ, मैक्स वेबर, है ना, communal relationship and associate relationship, यानी साहचर्य और सामुदायिक संबंध की बात करते हैं। Every community where social और कोऑपरेटिव है different amount of control imposed on them in each society, ठीक है बेटा, ईच सोसाइटी। क्या कहते हैं? सामाजिक संबंध चाहे सामुदायिक हो या सहचार्य, प्रत्येक समाज में इन पर लगाए गए नियंत्रण की मात्रा भिन्न होती है। जो अलग-अलग सोसाइटियां हैं, चाहे वो कम्युनिटी रिलेशनशिप हो या क्या कहते हैं सहचर्य रिलेशनशिप हो, यानी, यानी एसोसिएट रिलेशनशिप हो, तो दोनों में क्या है, दोनों पे जो कंट्रोल है अलग-अलग समाज में अलग-अलग होती है, है ना।
अलग-अलग समाज में जो नियंत्रण है वो भिन्न भिन्न होता है। मतलब कहने का तात्पर्य इनके ये है कि आ, आ, कुछ समाज में कम्युनिटी एकदम से लोग जान देने के लिए तैयार होते हैं, कुछ में नहीं होते हैं, है ना। और कुछ में जो साहचर्य जिसमें है उसमें भी कुछ प्रगाढ़ता पाई जाती है। कुछ जैसे हमारे रसिया से संबंध है, आर्थिक संबंध, लेकिन उनमें भावनात्मक संबंध भी जुड़े हुए हैं। लेकिन अमेरिका के साथ या चाइना के साथ ऐसे संबंध नहीं है। कहने का मतलब कि जो सामाजिक संबंध है वो साहचर्य भी होते हैं और क्या कहते हैं, और सामुदायिक होते हैं, लेकिन इनकी नियंत्रण का जो दर है वो क्या होती है, भिन्न होती है। कंट्रोलिंग पावर भिन्न होती है, डिफरेंस होती है, ठीक है। Whereas divided the premise in two other parts. दो प्रकार के संबंधों की बात तो करते हैं मैक्स वेबर साहब। एक तो आपने जाना सामुदायिक और एक साहचर्य की बात उन्होंने की है। अब इसके अलावा वेबर ने इस आधार पर दो अन्य भागों को विभाजित किया है, है ना। वेबर ने संबंधों को दो अन्य भागों में विभाजित किया है। एक बात करते हैं वो मुक्त संबंध, फ्री रिलेशनशिप की, और एक बात करते हैं वो क्लोज रिलेशनशिप की। इसके अलावा दो अन्य संबंधों की बात करते हैं, है ना। दो, लेकिन जब आपसे पूछा जाए कि मैक्स वेबर ने किस संबंध की बात की, तो there are two type of social relationship, one for communal relationship और, और जो दूसरी रिलेशनशिप अश्योर्ड रिलेशनशिप, ठीक है। तो दो रिलेशनशिप की बात बताई जाए और ये उसके आधार पर दो और रिलेशनशिप की बात करते हैं, लेकिन ये दोनों सही होंगी, जो पहली और दूसरी है, सामुदायिक और सहचर्य, ठीक है बेटा। तो एक दो दूसरे प्रकार के रिलेशनशिप की बात करते हैं, वो है फ्री रिलेशनशिप और क्लोज रिलेशनशिप। फ्री रिलेशनशिप क्या है, बंद जो रिलेशनशिप क्या है, society given many way be to make personal relation then it then it is called free relationship. मुक्त संबंध व्यक्तिगत संबंध बनाने के लिए समाज में कई प्रकार से छूट देता है, तो इसे हम मुक्त संबंध कहते हैं। मतलब समाज का कोई नियंत्रण नहीं होता है फ्री रिलेशनशिप। आप किसी भी समाज, सोसाइटी, जाति, किसी से भी अपना रिलेशन आप स्थापित कर सकते हैं, संबंध स्थापित कर सकते हैं। इस पर सोसाइटी कोई इस पर कंट्रोलिंग नहीं करती है। दूसरा क्या है, बंद समाज। सामाजिक नियमों के आधार पे ये संबंध आपके होते हैं। जैसे आप फादर से अपने मित्रवत संबंध बना तो सकते हैं, लेकिन एक रिस्पेक्ट के साथ। अपने होमजोली में, हमजोली में आप संबंध बना तो सकते हैं, लेकिन एक रिस्पेक्ट के साथ। सामाजिक नियम और कानून के तहत आप भाई बहन का संबंध जो एकदम नियमों के तहत होगा, उसमें को क्या है, कुछ ऐसे संबंध न हो समाज रूप से अनैतिक हो, या किसी घर के किसी मेंबर से कुछ ऐसे संबंध आप नहीं बना सकते जो क्या कहते हैं सामाजिक रूप से अनैतिक हो, है ना। तो कुछ नियम के तहत जो भी संबंध बनाए जाते हैं उसको हम क्या कहते हैं, वो क्लोज रिलेशनशिप कहते हैं, है ना।
को क्लोज रिलेशनशिप कहते हैं। जैसे कोई नातेदारी व्यवस्था, किनशिप सिस्टम में आपका जो रिलेशनशिप है, जैसे आपके साथ नानी का रिलेशनशिप, मदर का रिलेशनशिप, बुआ का रिलेशनशिप है ना, और जैसे अगर हम साहचर्य की बात करते हैं तो ये बात होती है, कम्युनिटी की रिलेशनशिप की बात करते हैं तो यह बात होती है। साहचर्य में अगर हम बात करें तो आपका जो रिलेशन है, जैसे भारत का क्या कहते हैं डब्ल्यूटीओ के साथ एक नियमों के तहत जो संबंध है, डब्ल्यूटीओ के जितने मेंबर हैं वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के, उनके साथ है ना, कैसे संबंध हैं ऑर्गेनाइज्ड से, यानी एक नियंत्रण के थ्रू, तो ये इसके अंतर्गत आता है। एक क्लोज होता है, एक मुक्त होता है, क्लोज और फ्री। ठीक है बेटा, तो आशा करता हूं कि आप रिलेशनशिप के बारे में भली प्रकार के समझ गए होंगे। अगर कोई दिक्कत होगी तो मुझे मैसेज कर सकते हैं, मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, मुझसे बात कर सकते हैं बेटा। तो thank you for watching my video student, thank you बेटा।